Hey everyone, welcome to Replica World. आज हम पढ़ने वाले हैं sexually transmitted diseases के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि sexual transmitted disease, जैसे कि नाम से इसके पता चलता है कि जो डिजीजेज यानी जो बीमारियां सेक्सुअल रिलेशनशिप की वजह से क्या होता है ट्रांसफ़र होती हैं, तो उनको हम sexual transmitted disease बोलते हैं। यानी कि फिजिकल रिलेशनशिप की वजह से ये जो है ट्रांसफ़र होती हैं। ये एक पर्सन से दूसरे पर्सन में तभी ट्रांसफ़र होंगी जब उनमें फिजिकल रिलेशन हो। तो इस तरीके से sexually transmitted disease होती हैं ये। और sexual transmitted disease के और भी नाम होते हैं, जैसे कि sexually transmitted disease को हम वेनेरियल डिजीजेस भी बोलते हैं, ठीक है। तो वेनेरियल डिजीजेस भी इनको बोलते हैं, तो इसको वीडीज बोल सकते हैं शॉर्ट में। जैसे इसको हम लोग STD बोलते हैं, sexually transmitted disease को हम STDs बोलते हैं, ठीक है। उसी तरीके से हम लोग वेनेरियल डिजीज सेम इनका नाम होता है, इसको वीडीज बोल सकते हैं, और इनको रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट इन्फेक्शन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Reproductive tract infections. तो ये तीन नाम इसके हो सकते हैं, ठीक है। तो रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट इन्फेक्शन RTI भी हम इनको बोल सकते हैं। तो sexually transmitted disease, venereal disease and reproductive tract infection यानी कि R I R T I. तो इस तरीके से ये तीन नाम हो जाते हैं हमारे। ये वो डिजीज होती हैं जो कि सेक्सुअल ट्रांसमिशन से फैलती हैं, ठीक है। ऐसा नहीं होता है इन डिजीजेज में कि कोई एक पर्सन है वो दूसरे पर्सन का झूठा खा ले अगर, या उसका सेम टावल यूज़ कर ले, या अगर वो जो डिजीज्ड पर्सन है जिसको बीमारी है वो छींक दे तो उससे फैल जाएगी, क्योंकि ये कोरोना की तरह ऐसे नहीं फैलती। जैसे कोरोना जो है हमारा वो मतलब एक क्या है ट्रांसमिटेंस वाली डिजीज़ है, वो एक ऐसी डिजीज़ है जो तेज़ी से फैलती है, है ना, कंटेजियस है वो, तो वो तेज़ी से फैलती है। पर उसका रूट क्या है? उसका रूट ये है कि अगर कोई भी पर्सन छींक देता है तो उसके जो ड्रॉपलेट्स होते हैं वो एयर में आ जाते हैं, और फिर अगर वो ड्रॉपलेट्स कोई हेल्दी पर्सन इनहेल कर लेता है तो उसको हो जाता है, ठीक है, ये डिजीज़ उसको हो जाती है, वो कोरोना वायरस से इन्फेक्ट हो जाता है। तो पर ये डिजीज़ ऐसे नहीं फैलती, कुछ डिजीज़ ऐसी होते हैं जो ऐसे नहीं फैलती हैं कोरोना की तरह, पर अगर वो जो पर्सन है उसका झूठा हम खा लेते हैं या तो उनसे फैल जाती है। तो पर sexually transmitted diseases में ऐसा नहीं होता, ये ओरली नहीं फैलती हैं, ठीक है। तो अब इसके बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, जैसे कि हम लोग इसके कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स देख लेते हैं कि कौन-कौन से इसके एग्जाम्पल्स हैं sexual transmitted disease के। तो ये डिजीजेस मेल में भी हो सकती है, फीमेल में भी हो सकती है ना, मेल से फीमेल में, फीमेल से मेल में ट्रांसफर हो सकती हैं। तो इस तरीके से क्या-क्या डिजीजेस होती हैं यहाँ पे, जैसे कि Gonorrhoea, Gonorrhoea एक डिजीज होती है, और genital warts, genital herpes, ठीक है। तो gonorrhoea, genital warts, genital herpes, AIDS, hepatitis B, तो इस तरीके से और भी डिजीजेस होती हैं, कुछ इंपॉर्टेंट डिजीज जैसे कि एक Syphills भी होती है, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके की डिजीजेस होती हैं, और भी बहुत सारे डिजीज होती हैं, पर ये मैंने कुछ कॉमन एग्जाम्पल्स लिखे हैं कि जैसे कि gonorrhoea, genital warts, genital herpes, AIDS, hepatitis B और Syphills, कुछ ऐसी ये डिजीजेस होती हैं जो कि सेक्सुअली ट्रांसमिट होती हैं एक पार्टनर से दूसरे पार्टनर तक, ठीक है। तो इस तरीके से होता है। उसमें से AIDS और Hepatitis B जो जहाँ पे ये लिखी हुई हैं, इनमें से AIDS और Hepatitis B ऐसी बीमारियां हैं जो कि सेक्सुअली भी ट्रांसमिट होती हैं और साथ साथ में और मीन्स भी इसके हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं? ब्लड ट्रांसफ्यूजन से भी ये फैल सकते हैं। AIDS और Hepatitis B ऐसी बीमारियां हैं जो कि सेक्सुअली ट्रांसमिट तो होती हैं, साथ साथ में ये ब्लड ट्रांसफ्यूजन से भी फैल सकती हैं। माने कि जो हमारा एक डिजीज्ड पर्सन है, मान लीजिए किसी इंसान को AIDS है, तो दूसरे इंसान को AIDS होने की क्या क्या पॉसिबिलिटी है कि अगर वो उसके साथ फिजिकल रिलेशनशिप बनाता है तो हो सकता है AIDS उसको, या फिर अगर उस डिजीज्ड पर्सन का जो ब्लड है वो हेल्दी पर्सन के ब्लड में ट्रांसफ्यूज हो जाता है, नहीं चला जाता है, हो सकता है कि हेल्दी पर्सन को ब्लड की जरूरत है और किसी AIDS वाले का खून उसको चढ़ा दिया जाए, अगर ऐसा होगा तो भी AIDS उस पर्सन को हो जाएगा, हेल्दी पर्सन को। अगर सीरिंज जो है अगर वो भी एक मतलब कि यूज की जाए सेम प-, उसी पर्सन की, जैसे कि जो ड्रग एब्यूजर होते हैं, जो ड्रग्स करते हैं, वो क्या करते हैं, सीरिंज का इस्तेमाल करते हैं, तो वो सेम, अ, क्या करते हैं, सेम निडल भी वो इस्तेमाल कर लेते हैं, यानी दूसरे पर्सन की निडल इस्तेमाल कर लेंगे तो जो निडल होती है वो ब्लड के कॉन्टैक्ट में आती है, ठीक है। तो अगर सेम निडल तुम शेयर कर लोगे किसी के साथ, अगर निडल शेयर कर लोगे तो उससे भी हो जाएगा। मान लो कि एक AIDS वाला पर्सन है, एक हेल्दी पर्सन है, तो अगर निडल सेम वो यूज करते हैं किसी भी वजह से, जरूरी नहीं है सिर्फ ड्रग के केस में, किसी भी वजह से अगर निडल सेम यूज करते हैं तो भी हेल्दी पर्सन को ड्रग्स, अ, हेल्दी पर्सन को AIDS हो जाएगा। तो इस तरीके से AIDS और Hepatitis B के कुछ और भी, अ, रूट हैं ट्रांसमिशन के, जैसे कि एक तो हमारा नॉर्मल हो गया सेक्सुअल ट्रांसमिशन, दूसरा हमारा हो जाता है ब्लड ट्रांसफ्यूजन, यानी ब्लड अगर डिजीज पर्सन का हेल्दी पर्सन के अंदर चला जाता है, और हम सीरिंज का अगर इस्तेमाल कर लेते हैं, मतलब निडल्स का इस्तेमाल कर लेते हैं सेम। उसके बाद तीसरी चीज़ है कि जो इन्फेक्टेड मदर है उससे फीटस को भी चला जाता है, यानी AIDS अगर मदर को है तो फीटस को भी जा सकता है, और Hepatitis B भी अगर मदर को है तो फीटस को चला जाएगा। तो इस तरीके से ये कुछ इंपॉर्टेंट डिजीजेज है, वैसे और भी डिजीजेज होती है। तो बच्चों आज हम अब आगे इस लेक्चर में पढ़ेंगे कुछ डिजीजेस के बारे में जो इंपॉर्टेंट है, उनके कॉजल एजेंट के बारे में कि कौन से बैक्टीरिया या कौन से एजेंट से वो होते हैं, ठीक है। और उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कि क्या इसके सिम्टम्स होते हैं और कैसे इसको क्योर किया जा सकता है। चलिए स्टूडेंट्स अब देखते हैं कुछ डिजीजेज, उनके कॉजल एजेंट और क्या सिम्टम्स होते हैं। तो यहाँ पर बच्चों मैंने कुछ डिजीजेज लिखी हुई हैं, उनके कॉजल एजेंट्स और सिम्टम्स लिखे हुए हैं, तो इसको वन बाय वन हम देखेंगे।
पहली जो डिजीज है वो है क्लेमाइडिया। पहली जो sexually transmitted disease है वो है हमारी क्लेमाइडिया। ये हमारी होती है एक एजेंट से, यानी कॉजल एजेंट है इसका क्लेमाइडिया ट्रैकोमैटिस। तो इसका जो एजेंट है वो है क्लेमाइडिया ट्रैकोमैटिस, ठीक है। तो पहले हम एक काम करते हैं, सारे डिजीज के कॉजल एजेंट देख लेते हैं, फिर वन बाय वन उनके सिम्टम्स हम लोग देखेंगे। तो क्लेमाइडिया, क्लेमाइडिया ट्रैकोमैटिस से होती है। Gonorrhoea जो डिजीज है वो नाइसेरिया Gonorrhoea से होती है, ठीक है, निसेरिया Gonorrhoea से होती है। ट्राइकोमोनियासिस जो डिजीज है वो ट्राइकोमोनास वेजिनालिस से होती है। किससे होती है? Trichomonas vaginalis. फोर्थ जो है हमारी जेनाइटल वॉट्स, जो जेनाइटल वॉट्स हमारे होते हैं वो ह्यूमन पेपिलोमा वायरस से होते हैं। किससे होते हैं? ह्यूमन पेपिलोमा वायरस से। उसके बाद जो नंबर फिफ्थ है वो है Genital herpes. जो Genital herpes होता है वो हर्पीस सिम्प्लेक्स वायरस से होता है। किससे होता है? हर्पीस सिम्प्लेक्स वायरस से। जो Syphills है वो होता है हमारा ट्रिपेनेमा पेलिडम से, ठीक है, ट्रिपेनेमा पेलिडियम से हमारा Syphills होता है। और AIDS जो है वो हमारा एचआईवी से होता है, यानी ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस। किससे बच्चों? Human immuno deficiency virus. तो ये जो हमारा AIDS है इसके बारे में आप डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो एचआईवी से होता है AIDS हमारा। तो इस तरीके से ये कुछ कॉजल एजेंट हैं डिजीजेस के, ठीक है, इन डिजीजेस के ये कॉजल एजेंट्स हैं, ठीक है। अब ये जो कॉजल एजेंट्स हैं इनमें मैंने अंडरलाइन क्यों की हुई है, इसलिए की हुई है क्योंकि ये साइंटिफिक इसके नेम है, ठीक है। साइंटिफिक नेम जो होते हैं ऑर्गेनिजम्स के, उनको या तो इटैलिक्स में लिखते हैं हम लोग, यानी कि टेढ़ा करके उनको लिखते हैं, या फिर हम उसको अंडरलाइन कर देते हैं। और जो हमारा जेनेरिक नेम होता है यानी जीनस होता है, उसको उसका पहला जो लेटर होता है उसको कैपिटल रखते हैं, और जो स्पीशीज होती है उसको तो हम लोग छोटा ही रखते हैं उसके पहले लेटर के, यानी कि सिर्फ जो हमारा एक साइंटिफिक नेम होता है उसमें दो चीजें होती हैं, जीनस और स्पीशीज। तो जीनस और स्पीशीज पूरे नाम को बनाती हैं, तो पूरे नाम में सिर्फ एक ही लेटर कैपिटल होता है हमारा जो जेनेरिक नेम है यानी जीनस है उसका फर्स्ट लेटर, ठीक है। तो इस तरीके से हो गया डिजीजेस और कॉजल एजेंट्स। अब हम लोग सिम्टम्स देखते हैं वन बाय वन कि किस डिजीज में क्या सिम्टम्स होते हैं। जो पहली हमारी डिजीज है क्लेमाइडिया, तो क्लेमाइडिया में क्या सिम्टम्स होते हैं, अगर किसी पर्सन को क्लेमाइडिया हो जाता है तो क्या क्या सिम्टम्स उसमें देखने को मिलते हैं, क्या क्या मतलब चीजें देखने को मिलते हैं जिससे कि हम पहचान सके कि हाँ उसको ये प्रॉब्लम या डिजीज हो गई है, ठीक है बच्चों। तो इस तरीके से पहला जो है वो है हमारा यूरेथ्रीटिस, ठीक है, यूरेथ्रा का इन्फ्लेमेशन हो जाता है, यूरेथ्रा का इन्फ्लेमेशन हो जाता है, यूरेथ्रीटिस। एपिडिडेमिटिस, ठीक है, एपिडिडेमिस जो होती है मेल्स में उसका क्या हो जाता है हमारा इन्फ्लेमेशन हो जाता है, तो epididymitis. Yellow mucus and pus, तो येलो म्यूकस और पस डिस्चार्ज होता है, यानी कि म्यूकस और पस जो होता है वो डिस्चार्ज होना शुरू हो जाता है, निकलना शुरू हो जाता है, तो उससे पता चल जाएगा। सर्विसीटिस, जो सर्विक्स होता है फीमेल्स में उसका इन्फ्लेमेशन हो जाता है, सर्विसीटिस। ग्रेनुलोमेटस मासेस बनना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। तो ये तो बात हुई हमारी क्लेमाइडिया की। फिर अगर हम बात करें Gonorrhoea की, तो Gonorrhoea में क्या क्या सिम्टम्स होते हैं?
पस निकलता है, ठीक है। Pain over genitalia, external genitalia में दर्द होना शुरू हो जाता है, पेन होना शुरू हो जाता है। बर्निंग ड्यूरिंग यूरिनेशन, जब भी वो पर्सन यूरिनेट करता है, ठीक है, जब भी वो यूरिनेट करता है, यूरिनेशन के टाइम पर बर्निंग होती है, ठीक है, जलन का एहसास होता है। उसके बाद नेक्स्ट हमारा आता है ट्रिकोमोनासिस, ठीक है। ट्राइकोमोनियासिस जो है उसमें क्या क्या चीजें होती हैं, फाउल स्मेलिंग वेजिनाइटिस, ठीक है। सबसे पहले तो क्या होता है, हमारा वेजाइना का इन्फ्लेमेशन होने लगता है, ठीक है, उसकी लाइनिंग का, और फाउल स्मेल आने लगती है वेजाइना से, क्या गंदी स्मेल आने लगती है वेजाइना से फीमेल्स में, ठीक है, क्योंकि वेजाइना तो फीमेल्स में ही है। येलो डिस्चार्ज होने लगता है, ठीक है, क्या होने लगता है, येलो डिस्चार्ज होने लगता है फीमेल्स में ही। और वल्वल, वल्वर बर्निंग होने लगती है, जो वल्वा होता है, ठीक है, जो कि एक्सटर्नल जेनिटेलिया का पार्ट है, वल्वा जो है उसकी बर्निंग होने लगती है, ठीक है। अगर हम मेल्स में बात करें तो मेल्स में भी ये हो जाता है इन्फेक्शन। हालांकि देखो जैसे कि नाम से हम देख रहे थे कि ट्राइकोमोनास वेजिनालिस, तो हमें लगा कि फीमेल्स में होता है, पर मेल्स में भी होता है ट्राइकोमोनास से ये इन्फेक्शन। तो मेल्स में जो होता है, तो मेल्स में क्या होता है, एक चीज लिखी हुई है मैंने, पर और भी सिम्टम्स होते हैं। जैसे मैंने एक लिखा है एपिडिडेमिटिस, यानी एपिडिडेमिस का इन्फ्लेमेशन होता है। इस तरीके से यूरेथ्रिटिस भी होता है, ठीक है, यूरेथ्रिटिस मतलब यूरेथ्रा का इन्फ्लेमेशन होता है। तो इस तरीके से अलग-अलग चीजें होती हैं, ठीक है। मेल्स में भी कुछ सिम्टम्स इसमें देखने को मिलते हैं। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट डिजीज आती है वो आती है हमारी जेनाइटल वॉर्ट्स। नेक्स्ट डिजीज हमारी आती है जेनाइटल वॉर्ट्स। तो ये होती है ह्यूमन पेपिलोमा वायरस से, ये तो हम डिस्कस कर चुके हैं। तो इसमें क्या क्या चीजें होती हैं, वार्ट्स ओवर स्किन, जो स्किन होते हैं उसमें वार्ट्स हो जाते हैं, ठीक है, और एक्सटर्नल जेनिटेलिया में वार्ट्स हो जाते हैं, और पेरियनल एरिया में, ठीक है, एक ग्रोथ जैसी बन जाती है, एक एक्सटर्नल ग्रोथ आ जाती है, वार्ट्स आ जाते हैं एक्सटर्नल जेनिटेलिया पर, स्किन पर और पेरियनल एरिया पर, ठीक है। अब ये जो वर्ड्स हैं फीमेल में, ये क्या करते हैं, वेजाइना तक एंटर हो सकते हैं, सर्विक्स तक एंटर हो सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से होता है। उसके बाद नेक्स्ट हमारा आता है Genital herpes, जो कि हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस से होता है। Genital herpes में बच्चों क्या होता है, reddish ulcer over external genitalia. Genitalia जो है हमारा एक्सटर्नल जेनिटेलिया है, तो उस पे क्या होता है, उसमें अल्सर होने शुरू हो जाते हैं बच्चों, क्या हो जाते हैं, अल्सर होने शुरू हो जाते हैं, स्वेलिंग हो जाती है और पेन होने लगता है, ठीक है। इस तरीके से चीजें होती हैं, ये सब चीजें वहां पे होती हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो है हमारा वो है Syphills. Syphills हमारा ट्रिपिनेमा पेलिडम से होता है। Syphills में क्या होता है, पेनलेस अल्सर होते हैं। देखो Syphills जो होता है उसमें तीन स्टेजेस होती हैं। यहाँ पर प्राइमरी स्टेज में तो क्या होता है, पेनलेस अल्सर होते हैं, यानी अल्सर तो होंगे पर पेन नहीं होगा, ठीक है।
फिर क्या होता है, और लिम्फ नोड जो है वो स्वेलअप हो जाते हैं, लिम्फ नोड जो है सूज जाती हैं, ठीक है। उसके बाद फिर क्या होता है कि जैसे सेकेंडरी स्टेज आती है तो ये पेनलेस जो अल्सर है ये तो चले जाते हैं, पर फिर रैशेज होने लगते हैं स्किन पे। क्या होने लगता है, रैशेज होने लगते हैं, हेयर लॉस भी होने लगता है, ठीक है, इस तरीके से होता है। और टर्शरी स्टेज में फिर क्या होता है, टर्शरी स्टेज में तो मतलब बहुत ज़्यादा ये इन्फेक्शन जो है वो बढ़ जाता है। तो टर्शरी स्टेज में जो है इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, नोज पर भी लेजन्स होना शुरू हो जाते हैं, मतलब रैशेज होना शुरू हो जाते हैं, और साथ साथ में क्या होता है कि जो लोअर लेग होता है उस पर भी रैशेज होना शुरू हो जाते हैं। तो इस तरीके से धीरे धीरे अपनी वो दिखाता है। अब हम बात करें AIDS की अगर, तो ये ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस से होता है, ये बहुत फेमस डिजीज है, ये चीज़ हम जानते हैं। और AIDS जो है अब तक क्यूरेबल भी नहीं है, ठीक है, इसको क्योर नहीं किया जा सकता, सिर्फ मैनेज किया जा सकता है। तो इसके जो सिम्टम्स है, मैंने यहाँ पे सिर्फ एक चीज़ लिखी है, इम्यूनो डेफिशिएंसी, इससे ही इसकी सारी चीज़ें कवर हो जाती है। एक्चुअली में होता क्या है, जो हमारा AIDS का वायरस होता है ना, एच I V virus, वो क्या करता है, जो हमारे टी सेल्स होते हैं, ठीक है, जो हमारे टी सेल्स होते हैं वो मेनली उन पर अटैक करता है। या अगर हम ओवरऑल देखना चाहें तो इम्यून सेल्स पर वो अटैक करता है। अगर हम एक ब्रॉड स्टेटमेंट देना चाहें कि जो हमारा इम्यूनिटी सिस्टम होता है उसमें जो इम्यून सेल्स होते हैं वो उन पर अटैक करता है और उनके नंबर्स को कम करता चला जाता है। उन पर अटैक करके जब वो उनके नंबर्स को कम कर देता है, जो हमारे अंदर की इम्यूनिटी होती है वो कम होने लगती है। जब हमारे अंदर की इम्यूनिटी कम होने लगती है तो जो हमें नॉर्मल इन्फेक्शंस भी थे, जो हमें पहले कभी नहीं होते थे, जो नॉर्मल डिजीजेस भी थी आसपास जो कभी नहीं होती थी, वो भी होना शुरू हो जाती है। तो एक्चुअली में AIDS से क्या होता है, वो पर्सन AIDS के कोई सिम्टम से नहीं मरता है, AIDS कुछ नहीं करता है, समझ रहे हो आप। AIDS के कोई ऐसे बेसिक सिम्टम्स नहीं है कि ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा। AIDS सिर्फ इतना करता है कि AIDS में सिर्फ इतना होता है कि जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो कमजोर हो जाता है। फिर जो इंसान है वो मरता कैसे है, वो और जो इन्फेक्शन है उनसे मरता है। जैसे कि अगर आसपास बुखार चल रहा है, फीवर चल रहा है, तो AIDS वाले पर्सन को फीवर जरूर होगा, ठीक है, समझ रहे हैं, क्योंकि उसकी इम्यूनिटी बहुत कम होती है। पहले चाहे उसको ना होता, अगर किसी को टीबी हो गया, टीबी वाले के वो कॉन्टैक्ट में आ जाए थोड़ा बहुत तो उसको टीबी हो जाएगा। इस तरीके से उसको ये जो हम बोलते हैं ना अपॉर्चुनिस्टिक जो ये बैक्टीरिया वायरसेस होते हैं ना, ये उसके ऊपर अटैक करने लगते हैं जो पहले उसको कुछ नहीं बोल पाते थे। तो लोकल इन्फेक्शन से वो बंदा धीरे धीरे मौत की तरह जाने लगता है, क्योंकि मान लो किसी टीबी वाले कॉन्टैक्ट में उसको टीबी हो जाएगा तो वो टीबी से मर जाएगा। तो जो नॉर्मल इन्फेक्शन होता है पर्सन उन्हीं से मर जाता है, क्योंकि उसकी इम्यूनिटी इतनी कम हो जाती है कि उसके जीने के लिए वो काफ़ी नहीं होते, क्योंकि इम्यूनिटी बहुत इंपॉर्टेंट है जीने के लिए, वरना हम इन्फेक्शंस वगैरह से कैसे बचेंगे। तो इसलिए मैंने लिखा इम्यूनो डेफिशिएंसी, क्योंकि इसमें सब चीज़ें कवर हो जाती है कि इम्यूनिटी से जो है डेफिशिएंट हो जाता है वो पर्सन और उसको लोकल इन्फेक्शंस भी होने लगते हैं और फिर उसकी डेथ हो जाती है कुछ सालों बाद, ठीक है। तो AIDS जो है अभी तक इसका कोई क्योर नहीं है, एटलीस्ट जो एलोपैथिक मेडिसिन में तो नहीं है। और दूसरी बात यह है कि AIDS को सिर्फ मैनेज किया जा सकता है, अभी क्योर नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों ये कुछ डिजीजेस थी, उनके कॉजल एजेंट्स और सिम्टम्स थे। तो आज हम लोगों ने सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज कवर कर लिया। तो बच्चों आज के लिए सिर्फ इतना ही। मैं उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और रेप्लिका World को सब्सक्राइब करें।